हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग complex permanent tissue के बारे में जानेंगे। आप सिंपली इस complex permanent tissue को कंडक्टिंग tissue भी बोल सकते हैं। अब जैसा कि हम लोगों ने जब सिंपल PERMANENT TISSUE को स्टार्ट किया था तो हम लोगों ने जाना था कि सिंपल PERMANENT TISSUE को सिंपल PERMANENT TISSUE क्यों कहा जाता है। सिंपल PERMANENT TISSUE को सिंपल PERMANENT TISSUE कहने का पीछे का रीज़न है कि ये एक ही टाइप का सेल से मिलकर बना हुआ होता है। तो जाहिर सी बात है कि complex permanent tissue जो होगा ये एक ही टाइप के सेल से मिलकर नहीं बना होगा। सपोज करिए कि आपके पास में सिर्फ ए टाइप का, क्या तो सिर्फ आपके पास में क्या है, ए टाइप का अगर सेल है, सिर्फ ए टाइप का सेल है। अगर इस ए टाइप के सेल को आप मिला दें तो एक बड़ा सा इस तरह से tissue बनेगा। तो ये जो होगा इसमें सभी ए टाइप का ही सेल होगा ना, तो इसको हम लोग बोलेंगे क्या, तो सिंपल PERMANENT TISSUE बोलेंगे। लेकिन complex permanent tissue में क्या, तो complex permanent tissue में जितना भी सेल होगा क्या सभी सेम होगा? नहीं, सभी डिफरेंट डिफरेंट होगा। अब जैसे सिंपल PERMANENT TISSUE में एक ही टाइप का सेल था, अब ये एक ही टाइप का सेल था तो इन सभी का वर्क भी एक ही टाइप का था। तो क्या complex permanent tissue में डिफरेंट टाइप्स का सेल है, तो क्या इसका भी वर्क सेम टाइप का ही होगा? मतलब स-, जैसे आपको ऐसे मैं बताता हूं, जैसे ये है आपके पास में एक tissue, ठीक है, इसमें ए टाइप का टी-, सेल भी है, बी टाइप का सेल भी है, सी टाइप का भी सेल है और डी टाइप का भी सेल है, है ना। ये चार टाइप का सेल है आपके पास में। अब ये पूरा का पूरा जो होल tissue है, अब ये सेल, ये सभी सेल मिलकर tissue बनाया है। अब ये पूरा का पूरा होल जो tissue है, क्या इसका फंक्शन जो होगा वो एक ही फंक्शन परफॉर्म करेगा या डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करेगा? तो यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़ा सोचने वाली है। तो यहाँ पर ये डिफर, इससे मतलब नहीं है कि इसके अंदर में डिफरेंट डिफरेंट टाइप का सेल है, मतलब ये है कि ये जो है tissue, ये tissue एक, ये जो tissue डिफरेंट डिफरेंट सेल से मिलकर बना हुआ है, लेकिन इसका फंक्शन जो होगा डियर वो क्या होगा, एक ही होगा। मतलब ये एक ही टाइप का फंक्शन को परफॉर्म करेगा, है ना। तो यहाँ पर हम लोगों ने इस बात को समझा कि complex permanent tissue को complex permanent tissue क्यों कहता है, क्योंकि डिफरेंट टाइप का सेल से मिलकर बना होता है। चूंकि ये डिफरेंट टाइप का सेल से मिलकर बना होता है, फिर भी इसका जो फंक्शन होता है वो एक ही टाइप का होता है। अब ये जो complex permanent tissue को हम लोग कंडक्टिंग tissue बोलते हैं। जैसे देखिए कि ये ये क्या है, ये ट्री है, और ये ट्री इस तरह से इधर इसका क्या है, रूट्स भी है। अब ये ट्री में इधर जो लीव्स होगा, इधर जो लीव्स होगा, ये लीव्स क्या करेगा, फूड बनाएगा, मतलब फोटोसिंथेसिस से फूड बनाएगा। अब यहाँ से फूड को इस रूट तक आना पड़ेगा ना, तो इस रूट तक जो आना पड़ेगा फूड को, तो वो कौन लाएगा, तो यही हमारा COMPLEX PERMANENT TISSUE ही लाएगा। तो देखिए कंडक्ट किया ना, फूड को इधर से कंडक्ट कंडक्ट करते हुए किधर लाया, रूट तक लाया, और रूट से जो वाटर है उसको एब्जॉर्ब करके, रूट से वाटर को एब्जॉर्ब करके किधर पहुंचाया, लीफ तक पहुंचाया। तो इसको कंडक्ट करके ही ना पहुंचाया, कंडक्टिंग प्रोसेस से पहुंचाया, तो इसलिए इसको बोलते हैं कंडक्टिंग tissue. आपको अगर एग्जाम में पूछे कि COMPLEX PERMANENT TISSUE को क्या कंडक्टिंग tissue कहते हैं, यस, COMPLEX PERMANENT TISSUE को कंडक्टिंग tissue कहते हैं। अब देखिए ये जो हमारा COMPLEX PERMANENT TISSUE है, इसका दो टाइप है। एक पहला जो टाइप है XYLUM, एक है फ्लोएम। XYLUM और फ्लोएम, इन दोनों को हम लोग क्या कहते हैं, तो वैस्कुलर tissue कहते हैं। मतलब these tissue are also called vascular tissue. मतलब ये दोनों tissue को अगर हम लोग मिला दें तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, वैस्कुलर tissue भी कहेंगे, है ना। COMPLEX PERMANENT TISSUE के बारे में जाने के, एक तो कंडक्टिंग tissue हो गया, फिर इसका दो टाइप होता है XYLUM एंड फ्लोएम। और XYLUM एंड फ्लोएम को मिला के हम लोग वैस्कुलर tissue कहते हैं। तो चलिए अब हम लोग थोड़ा सा XYLUM के बारे में जानते हैं। जैसे देखिए XYLUM के बारे में लिखा है कि XYLUM इज द मेन, क्या यहाँ पर लिखा है, XYLUM is the main conducting tissue of vascular plant, responsible for the transportation of water and inorganic solute of the various parts. सीधा समझिए कि XYLUM का जो मेन काम है वो वाटर का ट्रांसपोर्ट करना है, और जो इनऑर्गेनिक सॉल्यूट होता है, इनऑर्गेनिक सॉल्यूट का मतलब हो गया मिनरल्स वगैरह, है ना। जितना भी मिनरल्स है एंड वाटर है उसको प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में भेजने का काम कौन करेगा डियर, तो वो XYLUM करेगा, है ना। अगर आपको पूछे कि ठीक है रूट क्या किया, रूट ये जो ये प्लांट है, इधर ये प्लांट है और इसका रूट है, ये रूट क्या किया, मिनरल्स एब्जॉर्ब किया, ये रूट क्या किया, मिनरल को एब्जॉर्ब किया। अब मिनरल को तो प्लांट का डिफरेंट पार्ट्स में जाना है, तो उस मिनरल्स को प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में भेजने का काम कौन करेगा डियर, तो वो XYLUM करेगा, है ना।
अब वाटर को भी डिफरेंट पार्ट्स में भेजने का काम कौन करेगा? तो वो भी XYLUM ही करेगा। अब हम लोग देखते हैं XYLUM का जो होता है कितना पार्ट होता है टोटल। थोड़ा सा मैं स्पीड में बता रहा हूँ ताकि वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा ना हो जाए, है ना, तो आप इसका स्पीड कम करके भी देख सकते हैं। अब जैसे देखिए यहाँ पर, अब इसका जो फोर पार्ट होता है, ये जो XYLUM है इसका कितना पार्ट होता है, एक को बोलते हैं tracheids, क्या बोलते हैं, एक को tracheids बोलते हैं, एक को tracheids बोलते हैं। दूसरा जो होता है XYLUM vessels बोलते हैं, क्या बोलते हैं दूसरे को, XYLUM vessels. और तीसरा को बोलते हैं XYLUM fibres, XYLUM fibres. और तीसरा को बोलते हैं XYLUM parenchyma. अब कहीं कहीं पर ये XYLUM फाइबर को XYLUM स्क्लेरेनकाइमा भी लिखा रहता है, तो उससे घबराना नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि XYLUM का चार पार्ट होता है, tracheids, vessels, xylem fibres, xylem parenchyma. अब सबके बारे में एक एक करके जानते हैं। अब ये जो हमारा फिगर है, यहाँ पर जो देख रहे हैं, ये जो हमारा फिगर है, ये किसका फिगर है, तो tracheids का फिगर है। तो देखिए क्या इसका शेप के बारे में आप क्या सोच सकते हैं, इसका शेप कैसा है। तो बीच में ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, देख लीजिए बीच में ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है ना, और फिर लास्ट में आके क्या हो गया है, ये लास्ट में देखिए तो कैसा हो गया है, टैपरिंग इंड्स है ना, टैपरिंग इंड्स हो गया लास्ट में आके। तो बीच में ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है और एंड में टैपरिंग एंड हो जाता है, है ना, टैपरिंग एंड्स लाइक होता है। अब इसमें देख लीजिए छोटे छोटे पिट्स है, इसमें क्या है, ये जो देख रहे हैं, ये जो दिखा दिखाया ये छोटे छोटे पिट है यहाँ पर, ये छोटे छोटे पिट है, है ना, ये छोटे छोटे पिट है। यही छोटा छोटा पिट क्या करेगा, यही छोटा छोटा पिट वाटर को प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में भेजने का काम करता है। अब ये जो tracheids है, जैसे ये एक tracheids है, ये एक tracheids है, इस tracheids के बगल में फिर ये एक ऐसा दूसरा tracheids रखा हुआ रहेगा, फिर तीसरा tracheids रखा रहेगा। अब यहाँ पर मान के चलिए एक छोटा सा होल है, अब इधर से वाटर एंटर किया और इधर भी तो होल रहेगा, इधर भी तो होल रहेगा, इधर से ऐसे ये पास करते हुए बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में क्या करेगा, इसको तो ट्रांसपोर्ट करेगा। तो देख रहे हैं tracheids किस तरीके से ये, तो tracheids का जो शेप होता है उसको अगर हम लोग बोले तो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर एंड ये क्या होता है, तो लास्ट में टेपरिंग एंड्स भी होता है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि a tracheids is a elongated hollow dead. अब यहाँ पर देखिए ये जो tracheids होता है डियर, ये जो tracheids होता है, क्या ये लिविंग tissue है? क्या ये लिविंग tissue है? नहीं, tracheids जो होता है ये लिविंग नहीं होता है, ये डेड होता है, है ना। अगर हम लोग बात करें tracheids, वेसल्स, XYLUM fibres, ये तीनों डेड नहीं, ये, ये तीनों डेड होता है, मतलब tracheids, vessels, xylem and fibres, ये तीनों डेड होता है। बस एक ही है XYLUM parenchyma जो कि लिविंग होता है। अगर आपसे क्वेश्चन करे कि XYLUM का फोर पार्ट होता है, एक होता है tracheids, एक होता है वेसल, एक होता है XYLUM fibres, एक होता है XYLUM parenchyma. तो इन चारों में लिविंग कौन होता है? तो XYLUM parenchyma होता है, है ना। सबके बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। तो यहाँ पर बोला है कि tracheids इज इलोंगेटेड। ये देखिए इलोंगेटेड का शेप कैसा होता है, ये होता है इलोंगेटेड का शेप। इसको इलोंगेटेड कहेंगे, इसको इलोंगेटेड कहेंगे नहीं, इसको इलोंगेटेड नहीं कहेंगे। इलोंगेटेड कुछ इस तरीके का होता है, है ना, इलोंगेटेड हॉलो डेड, है ना। Cell with its both end tapering, मतलब इसका जो दोनों एंड होगा वो कैसा होगा, देख लीजिए इसका जो दोनों एंड हो, एंड है कैसा है, तो टेपरिंग है। दोनों एंड कैसा है, देखिए इसका दोनों एंड कैसा है, तो ये भी टेपरिंग है, ये भी टेपरिंग है, है ना। अब सॉरी, अब देखिए यहाँ पर जैसे बोला है यहाँ पर the wall of this cell, मतलब ये जो tracheids है इसका जो वाल है वो क्या है, आर थिक, क्या है तो थिक है, due to the deposition of lignin. कहने का मतलब क्या हो गया कि ये जो ट्रैकिड है, ट्रैकिड का जो वाल है, इसके वाल में क्या चीज़ का डिपोजिशन है, तो लिग्निन का। लिग्निन के बारे में हम लोग पढ़ा, पढ़े थे एपिडर्मिस ये स्क्लेरेन्काइमा में, है ना। अब these cell are arranged in such a fashion, मतलब कुछ इस तरीके से अरेंज रहता है that they form a system of long tubes, मतलब इस तरीके से ये अरेंज रहता है, एक लंबा सा ट्यूब बनाता है, जैसे मैंने बताया ना। अब इसके बगल में एक और ऐसा रहेगा, फिर इसके बगल में एक और ऐसा रहेगा, फिर इसके बगल में इधर एक और ऐसा रहेगा, एक और ऐसा रहेगा, तो फिर सब में पिट रहेगा ना। जैसे मान के चलिए इसके जस्ट साइड में यहाँ पिट है, इसके जस्ट यहाँ पर ये पिट है, इसके जस्ट साइड में इधर पिट है, तो इस तरह से जो पिट रहेगा तो ये क्या बना लेगा, एक लॉन्ग चैनल बना लेगा ना। तो वही है long tube and channel through which water can move easily, जिससे होकर कि वाटर प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में मूव करता है। तो ये था हमारा टेपरी tracheids के बारे में। तो tracheids के बारे में आपको क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है कि tracheids का शेप कैसा हो सक होता है, तो elongated hollow long tube like, है ना। अब इसका जो वॉल होता है वो क्या होता है, थिक होता है। तो किसके कारण थिक होता है, due to the deposition of lignin, मतलब लिग्निन इसके भीतर में रहता है, इसलिए इसका जो वॉल होता है कैसा होता है, तो थिक होता है, थिन नहीं होता है। एंड अब नेक्स्ट टाइप का देखते हैं हमारा XYLUM vessel. क्या, तो XYLUM vessel देखते हैं। जैसे देखिए ये XYLUM vessel है। अब XYLUM vessel के बारे में बोला है, XYLUM vessel का मतलब क्या, देखिए ये इसका शेप कुछ इस तरीके का रहता है, ये ऐसा रहता है। अब शेप ऐसा है तो इसको एक के ऊपर एक रखा हुआ रहेगा, है ना, एक के ऊपर क्या रहेगा, दूसरा रखा हुआ रहेगा, इस तरह से ये हो गया XYLUM vessel.
तो यहाँ पर बोल रहा है कि the cell of vessel, vessel का जो सेल होता है आर प्लेस्ड वन अपॉन, है ना, एक दूसरे के ऊपर पे रखा हुआ है, एक दूसरे के ऊपर पे क्या है, तो ये एक दूसरे के ऊपर पे रखा हुआ है, one another, and their end wall are either absent, मतलब इसका जो इंड वॉल होता है वो या तो अब्सेंट रहेगा, मतलब इंड जो होगा यहाँ वहाँ पर वॉल होगा या तो नहीं होगा। और पोजेजेज परफोरेशंस, मतलब डायरेक्ट परफोरेशंस भी रह सकता है, वॉल भी हो सकता है और परफोरेशन भी रह सकता है। दे फॉर्म लॉन्ग ट्यूब, मतलब देख रहे हैं यहाँ पर एक लंबा सा ट्यूब बनाया है, है ना, ये क्या क्या एक लंबा सा ट्यूब बनाया है। और channel for conduction of water and minerals, मतलब वाटर और मिनरल को कंडक्ट करने के लिए एक लंबा सा चैनल बनाया है, है ना। तो like tracheids the wall of XYLUM vessel are lignified, मतलब इसका भी जो वॉल होगा वो क्या होगा, लिग्निफाइड होगा, मतलब इसके भी वॉल में, इसका जो ये वॉल होगा इसमें लिग्निन प्रेजेंट होगा। आपको पूछेगा कि क्या tracheids का जो वॉल है और, अ, XYLUM वेसल्स का जो वॉल है, दोनों में से लिग्निन, अ, किस में पाया जाता है, तो फिर आप अगर पढ़े हैं अच्छे तरीके से तो फिर आप बता देंगे कि दोनों का जो वॉल होता है, मतलब XYLUM vessel एंड, uh, tracheids, क्या तो XYLUM vessel एंड tracheids दोनों के वॉल में क्या रहता है, तो दोनों के वॉल में हमारा लिग्निन रहता है, इसलिए दोनों का वॉल कैसा रहता है, तो थिक रहता है, है ना। तो ये था हमारा XYLUM vessel. एंड नेक्स्ट है XYLUM फाइबर। अब ये XYLUM फाइबर बोलिए या XYLUM स्क्लेरेन्काइमा बोलिए, अब ये XYLUM स्क्लेरेन्काइमा ये भी क्या होता है, डेड होता है। जैसे देखिए XYLUM vessel भी डेड है, XYLUM vessel भी डेड है, और ये XYLUM, अ, XYLUM फाइबर भी डेड होगा। XYLUM फाइबर बोलिए या XYLUM स्क्लेरेन्काइमा बोलिए। अब ये सपोर्टिव नेचर का होता है, मतलब कि complex permanent tissue को, complex permanent tissue बोल लीजिए या इसको बोल लीजिए डायरेक्ट XYLUM, कि XYLUM को स्ट्रेंथ देने का काम, XYLUM को मजबूती देने का काम कौन करेगा, XYLUM फाइबर, है ना। आपको क्वेश्चन ये करे कि XYLUM है, ठीक है, XYLUM का चार पार्ट है, तो कौन सा पार्ट है XYLUM का, कौन सा पार्ट है जो कि XYLUM को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, तो फिर आपको बोलना होगा कि XYLUM फाइबर, और XYLUM फाइबर का दूसरा जो नाम है XYLUM स्क्लेरेन्काइमा है, है ना, मैकेनिकल स्ट्रेंथ देता है ये। एंड लास्ट वाला पार्ट पे आते हैं, that is xylem, xylem parenchyma, है ना, XYLUM parenchyma. अब देखिए जो XYLUM parenchyma है यही एक इसका बो-, इसका लिविंग पार्ट है। देखिए मैं इसका फिगर में आपको दिखाता हूँ, ये है हमारा XYLUM parenchyma, ये XYLUM parenchyma है। अब देखिए इसमें न्यूक्लियस भी प्रेजेंट है, साइटोप्लाज्म भी है, वैक्यूल्स भी है, है ना। तो अब ये क्या चीज़ का काम करेगा, तो देखते हैं इसका काम, इसका जो वर्क है। तो देखिए इसका जो वर्क बताया गया है क्या, are only living component of xylem, these are concerned with the storage of food. मतलब इसका जो काम है सीधा कि इस फूड को स्टोर करने का काम करता है। अगर आपको बोले कि what is the function of xylem parenchyma, तो स्टोरेज ऑफ फूड, है ना। And side way conduction of water, मतलब ये वाटर को भी कंडक्ट, कंडक्ट करने का काम करता है। एक तो सबसे पहला इसका वर्क क्या हो गया, फूड को स्टोर करेगा, और दूसरा क्या, वाटर को कंडक्ट करने का काम करेगा। तो ये था चार पार्ट हमारा। तो आज हम लोग XYLUM के ही बारे में सिर्फ जानेंगे, फ्लोएम के बारे में नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि मैं आपको, आपको कोई क्वेश्चन ये कहे कि XYLUM को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम कौन करता है, तो जाहिर सी बात है कि जाइलम फाइबर या जाइलम स्क्लेरेन्काइमा, है ना। अगर आपको बोले कि XYLUM का चार पार्ट होता है, चारों पार्ट में जो लिविंग पार्ट का नाम बताना है आपको, तो आप डायरेक्ट बताएंगे क्या, XYLUM parenchyma. अगर आपको पूछे कि XYLUM parenchyma का काम क्या है, फंक्शन क्या है, तो फिर आप बताएंगे टू स्टोरिंग फूड एंड दूसरा कंडक्शन ऑफ वाटर, ठीक है। और आपको पूछे कि tracheids का जो वॉल होता है, tracheids का जो वॉल होता है वो थिक होता है या थिन होता है, तो आपको पता है कि लिग्निन रहता है उसके वॉल में, इसलिए थिक रहेगा। मतलब जिसके वॉल में लिग्निन प्रेजेंट रहा उसका वॉल कैसा होगा, तो थिक होगा, है ना। अब tracheids से क्या पास होता है, तो tracheids से वाटर पास होता है। वहीं XYLUM vessel से क्या पास होता है, तो XYLUM vessel से वाटर एंड मिनरल दोनों पास होता है। क्या इसके भी वॉल में लिग्निफाइड, क्या इसका भी वॉल भी लिग्निफाइड होता है, मतलब क्या इसके भी वॉल में लिग्निन होता है? यस। तो ये था हमारा complex permanent tissue में आज हम लोग XYLUM के बारे में जानें। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें वीडियो को, ताकि जो फ़ायदा आपको मिला है वो फ़ायदा आपके फ्रेंड्स को मिले। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।